Hi everyone, मैं आपको दोस्ता है, सुवागत करता हूँ अपने चैनल पे, आज करेंगे Mi 10 Pro की unboxing, ये unboxing मेरे फ्रेंड ने की है चाइना में, तो इस फोन में मिलते हैं तीन वेरियंट 8GB 205, 12GB 205, 12GB 512, cost है इसकी 50,000 to 60,000, बहुत ही महगा फोन लॉंच किया है शाउमी ने, इस फोन के वोक्स में मिलेगा उपको 65W का चार्जर, जो मगर ये फोन सपोर्ट करता है, सिर्फ 50W का चार्जर, तो शाउमी ने कमाल की है भई, चार्ज 50W सपोर्ट करता है, मगर दिया है 65, अब जिससे अपना लैप्टॉप भी चार्ज कर सकते हैं, तो फोन की बात कीज़ए, तो 6. 10 mm थिकने से इस फोन की, तोड़ा सा है भी लगा, मगर बहुत ही प्रीमियम लुक के साथ ये फोन आता है, डूल नैनो सिम सपोर्ट करता है, इस फोन में माइक्रो स्टी कार्ट नहीं मिलेगा, सिंगल पंच होल के साथ ये फोन आता है, जो काफी बड़िया लग रहा है, कर अबाउट फोन के बारे पढ़ लेते है, स्नाप्रेगन 865, बैटरी 4500 इमेज की, 108 मेपिक्सल का कैमरे का सपोर्ट मिलता है, इसमें 8GB RAM वाला है, 12GB मिलती है, अन्रोइड वर्जन 10 जो लेटेस्ट है, जो मुझे काफी बढ़िया लगा, अप शाओमी के मोस्ली फोन, अन्र हम देख सकते हैं, इसमें LPDDR5, UFS 3.0, साथ में आपको मिलता है, Wi-Fi 6, रिफ्रेश रेट की बात किजिए तो आपको दो अप्शन मिलेंगे, 60Hz और 90Hz, जो काफी प्यारा लगते हैं, और सैंप्लिंग रेट इस फोन की है, 180Hz, जो काफी मुझे बढ़िया लगी, एंटरू ट इस फोन की जो काफी जादा बढ़िया लगी, और मैं कह सकता हूँ कि प्रीमियम फोन है, जिससे आप कह सकते हैं, मुस्ली प्रीमियम फोन होते हैं, तो अगर इंडिया में आता है, रेली कमाल करेगा, काफी लोगों को होगा कि इतना महिंगा हम ना लें, शाओमी का है, मग को फ्रेट में भी और बैक में भी इस फोन के, कलर्स आप देख सकते हैं, कितने बढ़िया आ रहे हैं, और मुझे रेली काफी बढ़िया लगा ये फोन हर एंगल से, तो स्कोर आया है इसका पांच लाग अच पिंजा है यार, और कह रहे हैं, इसका MIUI अपडेट के बाद इ तो काफी बढ़िया स्कोर लगा, तो अब आउट डिवाइस के बारे पढ़ लेते हैं, इस फोन में में मिलेगा Snapdragon 865, Enreno 650, 1080 x 2340 का screen resolution, CP Core 8, refresh rate 90 Hz, pixel density 386 ppi, 108 megapixel plus 20, plus 12, plus 8 megapixel का rear camera, 20 megapixel का front camera, 4500 mAh की battery, Android 10 और NFC ये पोर्ट करता है, ये फोन वायरलेस चार्जिंग भी सपोर्ट क और reverse wireless charging भी आप कर सकते हैं 10W तक जो काफी बढ़िया लागा मुझे इस phone के बारे में अब बात करते हैं इस phone के camera की तो 108MP का Samsung के sensor के साथ 8P lens के साथ मिलता है main camera 20MP का ultra wide 12MP का portrait lens और 8MP का ultra teleporter lens front camera मिलेगा आपको 20MP का 10x hybrid zoom 50x digital zoom का support मिलता है जो मुझे काफी जादा बढ़िया लगा बाकी मैं जब China next one जाओंगा तो इसका camera review जल्दी लओंगा और compare करेंगे बाकी flagship phones के साथ कितना बढ़िया है इसका phone मैंने कुछ pictures भी click रुआई थी और वो भी मैं आपको आगे दिखाऊंगा आप देख सकते हैं 50x zoom कर सकते हैं जो काफी बढ़िया लगा 108MP का आपको option यहां मिलेगी साथ में DXO Mark में ये phone टॉप पे आ चुका है Mi 10 Pro 124 score के साथ जो काफी बढ़िया है और हम इसका 108MP का zoom अगर करते हैं तो आप 2x का zoom सपोर्ट करता है 108MP camera के साथ भी मुझे वैसे camera इसका काफी बढ़िया लग रहा है और कुछ मैंने clicks लिये थे जो आप देख सकते हैं और clarity, colors, brightness, noise काफी बढ़िया लगे मुझे इस phone की और मैं कहूंगा यह really worth phone है एक premium phone के हिसाब से Xiaomi ने कमाल किये अगर यही चीजें कुछ Samsung, Huawei या iPhone लाता है तो वो एक लाक से कम नहीं price लेगा तो आज की वीडियो में बस इतना ही बढ़िया लगे तो एक like ज़रूर कीजिए और कुछ जाना जाते हैं इस phone के बारे में तो comment कीजिए तो मिलते हैं अगली वीडियो में जल्द ही जहेंद, वंदे मातरम, see you in next video, soon